स्वागत है आपका RIMC math concept series के एक नए वीडियो में। आज हम लोग एल्जेब्रा का एक कॉन्सेप्ट देखने जा रहे हैं जो कि RIMC एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ऐसे क्वेश्चंस आपको RIMC एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलेंगे, तो इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से देखिएगा और मैं नहीं चाहता कि इसके बाद आपको कभी भी ऐसे कॉन्सेप्ट में डाउट हो। देखिए एल्जेब्रा में ये तो हमें मालूम ही है कि हम वेरिएबल्स के साथ डील करते हैं। अगर मैं कोई इक्वेशन लिखूँ x plus five is equal to six, तो ये तो एल्जेब्रिक इक्वेशन है, इसी को हम एल्जेब्रा कहते हैं क्योंकि इसमें वेरिएबल है। और एल्जेब्रा में ही जब हम x into y is equal to five लिखते हैं तो इसका x into x y का मतलब होता है x into y, okay. तो ये कॉन्सेप्ट तो हमें मालूम ही है, लेकिन कभी अगर कोई क्वेश्चन आता है जहाँ पर आपको दो डिजिट का नंबर लेना होता है, दो डिजिट का नंबर, अगर आप इस दो डिजिट का नंबर को एक्स वाई लेंगे तो इसमें जो एल्जेब्रा के जो फंडामेंटल्स हैं वो आप ब्रेक कर जाओगे, क्योंकि आप अगर आपने दो डिजिट का नंबर सपोज वो ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन को अगर आपने एक्स वाई से रिप्रेजेंट किया तो एक्स वाई का मतलब क्या है? जब आप इक्वेशंस फॉर्म करोगे एक्स वाई का मतलब है एक्स इंटू वाई, तो क्या twenty one is equal to twenty two into one होता है क्या? क्या ट्वेंटी वन की वैल्यू टू होती है क्या? ऐसा तो नहीं है ना। तो इसलिए आपको ध्यान रखना होता है कि जब आप दो डिजिट का नंबर लोगे तो आप उसे इस तरीके से रिप्रेजेंट तो करोगे, रिप्रेजेंट तो कर सकते हो, लेकिन at the back of your mind आपको मालूम होना चाहिए कि यार ये मैं एल्जेब्रा के खिलाफ जा रहा हूँ और इसको मुझे ब्रेक करके दो डिजिट्स में लिखना पड़ेगा। तो एक बहुत अच्छा तरीका है इसको दो डिजिट्स में लिखने का। जैसे ट्वेंटी वन को मैं लिख सकता हूँ two into ten plus one into one. Basically होता क्या है ना, दो डिजिट के नंबर में ये वाली जो डिजिट है इसको बोलते हैं वंस डिजिट, इसको बोलते हैं टेंस डिजिट, ठीक है। तो आपने करना क्या है, जो डिजिट है ना टेंस, इसको टू को टेन से मल्टीप्लाई करना है प्लस, और जो वंस डिजिट है वन उसको वन से मल्टीप्लाई करना है। तो होगा क्या कि ये जो टू और वन है ना ये प्लस आ गया बीच में, तो ये दो अलग अलग टर्म्स में सेपरेट हो चुकी है, ठीक है। तो उसी तरीके से अगर आपको एक्स वाई को रिप्रेजेंट करना हो तो एक्स वाई को एक्स वाई ना लिखते हुए एक्स वाई हम लिखेंगे, चलो इक्वेशंस फॉर्म करते वक्त, लेकिन फिर उसमें ट्रांसफॉर्मेशन ये दिखाएंगे कि एक्स वाई को हम क्या लिखेंगे, ये वंस और टेंस है, तो ten into x plus y into one y होगा, तो टेन एक्स प्लस वाई के फॉर्म में लिखेंगे हम एक्स वाई को जब हम इक्वेशन सॉल्व करेंगे। इनिशियली आप ऐसे बना बना सकते हैं, लेकिन बाद में इसको ऐसे ट्रांसफॉर्म करना ही पड़ेगा। उसी तरीके से अगर हम एक्स वाई को वाई एक्स रिवर्स कर लेते हैं तो हमें इसको टेन वाई प्लस एक्स लिखना ही पड़ेगा, क्योंकि एक्स वाई का मतलब एक्स इंटू वाई होता है, तो हमें इन दोनों डिजिट्स को सेपरेट करना पड़ेगा अगर हम एल्जेब्रिक इक्वेशंस बनाना चाहते हैं तो। इस पर बेस्ड एक छोटा सा क्वेश्चन आप देख लीजिए। A number has two digits, ठीक है, तो आपने क्या बोला, let let the two digit number be x and y, let the two digit number be x y बोल दिया आपने, ठीक है, एक्स वाई, लेकिन एक्स वाई तो आपको पता है एक्स इंटू वाई होता है, तो अभी आपने एक्स वाई बोल दिया सपोज। अब आपको दिया है कि जिसका सम नाइन है, सम का मतलब है अगर मैं x plus y is equal to nine लिखूं तो ये तो एकदम वैलिड एल्जेब्रिक इक्वेशन है, क्योंकि यहाँ पर दोनों डिजिट्स अलग अलग हैं, दो टर्म्स हैं, x plus y is equal to nine आप लिख सकते हैं। लेकिन अब क्या दिया है, if twenty one is added to the number, अब ध्यान से देखना, अगर ट्वेंटी सेवन ऐड करोगे नंबर से, नंबर मेरा एक्स वाई है जो मैंने लिया था, अगर इसमें आप ट्वेंटी सेवन ऐड करोगे।
Its digits gets interchange तो ये जो एक्स वाई है ना, ये हो जाएगा वाई एक्स। तो ये जो इक्वेशन नंबर टू बनी है ना, ये गड़बड़ इक्वेशन है। This is not a valid equation. Why this is not a valid equation? क्योंकि आपको पता है कि वाई एक्स का मतलब वाई इंटू एक्स होता है और एक्स वाई का मतलब एक्स इंटू वाई होता है। यहाँ पर भी एक्स वाई साथ साथ आ जाए, आपको उनको सेपरेट करना आना चाहिए। यहाँ पर तो एक्स और वाई अलग अलग हैं, दो टर्म्स हैं, लेकिन यहाँ पर एक्स वाई एक सिंगल टर्म बना रहा है जिसका एल्जेब्रा में मतलब होता है मल्टीप्लाई एक्स इंटू वाई, ठीक है। और रियल सेंस में नंबर्स को हम ऐसे मल्टीप्लाई नहीं करते। इसका मतलब अगर कोई मुझसे हंड्रेड रुपीज़ मांगेगा, मैं बोलूँगा one into zero into zero zero दूंगा उसको मैं, ठीक है। So you are getting the point ना। तो हम क्या करेंगे ना, इसी इक्वेशन को फर्दर, इसी इक्वेशन को फर्दर कैसे करेंगे, देखिए एक्स वाई को कैसे लिख सकता हूँ मैं अभी बताता हूँ। Ten x plus y plus twenty seven is equal to y x को कैसे लिख सकता हूँ, ten y plus x, one tens ना। अगर आप तीन डिजिट का नंबर भी लेते हो ना एक्स वाई जेड, तो इसको आप कैसे लिखोगे, देखो वन टेंस हंड्रेड, हंड्रेड है तो हंड्रेड एक्स प्लस टेन से तो टेन वाई प्लस वन से तो फिर जेड आ जाएगा सिर्फ, जेड इंटू वन जेड। तो आप थ्री डिजिट के नंबर को ऐसे सेपरेट करके लिख सकते हैं जिसमें तीनों डिजिट्स अलग अलग रिप्रेजेंट हो, ठीक है। क्योंकि अगर आप ऐसे लिखें या ऐसे लिखें, बात एक ही चीज़ है। ओके, चलिए अब यहाँ पर मैं इक्वेशन फॉर्म कर लेता हूँ। Is equal to y x की वैल्यू जाएगी टेन वाई प्लस एक्स। अब एक्स एक्स एक तरफ ले लेता हूँ, it's going to be ten x minus x plus y minus ten y is equal to minus twenty seven, ठीक है। और ये हो जाएगा nine x minus nine y is equal to minus twenty seven. अब, अब आप इसे इक्वेशन बोल सकते हो ना, this is your equation number two. ये इक्वेशन नहीं थी, ये तो, ये तो हमने सिर्फ क्या करा, हमने क्वेश्चन को मैथमेटिकली इंटरप्रेट किया, ठीक है, लेकिन the correct equation will be this. अब दो इक्वेशंस फॉर्म हो चुकी हैं, आप चाहें तो यहाँ पर x की वैल्यू यहाँ रख लो या उसको भी आप ऐसे लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर मैं क्या करूँगा, नाइन पहले कॉमन भी ले लेता हूँ, नाइन कॉमन ले लूँगा तो x minus y is equal to nine common ले लिया, नाइन यहाँ से डिवाइड कर लेगा तो माइनस थ्री आ जाएगा। और ये इक्वेशन क्या है, ये इक्वेशन है x plus y is equal to nine. दोनों इक्वेशंस को ऐड करूंगा तो x plus x will give me two x, y से y cancel, nine minus three मुझे देगा सिक्स। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री। और इस x की वैल्यू थ्री को आप किसी भी इक्वेशन में पुट करें, in any of the equation you will get y also. आप कहीं पर भी रख लो, यहाँ रख लो, y is equal to nine minus three, y की वैल्यू आ जाएगी सिक्स। तो अब ये एक्स वाई आपका नंबर है, मतलब your number is thirty six, thirty six is that number. एक बार ऑपरेशन करके देख लेते हैं हमसे क्या कहा गया था। हमसे कहा गया था कि अगर आप थर्टी सिक्स में ट्वेंटी सेवन ऐड करोगे, अगर आप थर्टी सिक्स में ट्वेंटी सेवन ऐड करोगे तो ये जो थर्टी सिक्स है ना रिवर्स हो जाएगा, मतलब थर्टी सिक्स का सिक्सटी थ्री आ जाएगा। करके देख लो ऐड, अगर ऐसा हो रहा है तो ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल सही है। तो I hope कि आपको ये कॉन्सेप्ट में मज़ा आया होगा। इंपॉर्टेंट है, दो डिजिट्स वाला कॉन्सेप्ट याद रखना, दो डिजिट्स हो या तीन डिजिट्स हो, जब आप उसको वेरिएबल से रिप्रेजेंट करते हैं तो आपको उसको अलग-अलग लिखना पड़ेगा। तो ये वंस टेंस हंड्रेड वाला कॉन्सेप्ट याद रखिएगा। आज की क्लास को मैं यहीं पर वाइंड अप करता हूँ। I hope कि आपको ये जो कॉन्सेप्ट सीरीज है इसमें मज़ा आ रहा होगा। मज़ा आ रहा है तो कमेंट करके ज़रूर हमें बताइएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय, मिलते हैं बहुत जल्द। जय हिंद।